Hello students, apex classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। Myself Laxman Singh Rao, your English educator. जैसा कि हमने love across the salt desert इस कहानी को बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ा और शुरू में भी मैंने कहा था और अब भी कह रहा हूँ कि जो भी प्रश्न बनेंगे उसके उत्तर आपको बिल्कुल याद होंगे और बहुत बढ़िया तरीके से हम उसको करेंगे। आज हम प्रश्नोत्तर का हिस्सा ले रहे हैं। इसमें जो भी प्रश्न बन रहे हैं इम्पोर्टेंट है, वो बोर्ड में आए हुए वो प्रश्न भी और वापस रिपीट होने के भी चांस हैं, इसलिए बहुत बढ़िया तरीके से आप इस पर ध्यान बनाए रखें। और आपको प्रश्न का उत्तर आता है तो वो भी इसमें शॉर्ट में आप जो भी है कुछ शब्दों में ही ज़रूर मेंशन करें। दूसरी बात, ये टॉपिक हो जाने के बाद इसके बाद में हम नेक्स्ट में टेंस लेने जा रहे हैं और जैसा कि आप सभी की डिमांड थी उसके अनुसार तो जो भी ninth, tenth, eleventh, twelfth, arts, commerce, science जो भी है, लेकिन ये क्लास ऐसी रहेगी टेंस वाली जिसमें जिसको शुरू से पढ़ना है। बेसिकली कुछ ऐसी चीज़ शुरुआत में होगी आपको लगेगा कि ये तो मेरे पढ़ी हुई है, लेकिन मैं इतना आधारभूत तरीके से उसको लूँगा, बेस से बिल्कुल बेसिक चीज़ें लेंगे हम, चाहे वो दूसरी तीसरी क्लास का स्टूडेंट है, चौथी पांचवी छठी का है, उनके लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण, और साथ ही साथ जो कंपटीशन एग्जाम वाले हैं उनके लिए भी ये काम बिल्कुल, ये जो भी टेंसेज की क्लासेज होगी बहुत इंपॉर्टेंट होगी, चाहे वो कंपटीशन एग्जाम में हो रहा, शामिल हो रहा है और बीए लेवल का है उसको लेकर के एयर एयरफोर्स रीट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है उसको लेकर के भी बहुत ज़बरदस्त आपको टेंस है वो। और उसमें भी क्या है, साथ में चलेंगे, जिसमें पैसिव वॉइस का हिस्सा भी साथ में लेते हुए दूसरे अलग तरीके से हम पढ़ाएंगे, आपको लगेगा कि हाँ वास्तव में मुझे बहुत अच्छा लगा। और आप बने रहिए, उसको लाइक और शेयर करें ताकि अधिक से अधिक उससे जुड़ें इस क्लास से। तो आज तो हम इस के के एन दारूवाला का जो पाठ है अपना, इसको हम प्रश्नोत्तर के बाद पूरा आज फिनिश करते हैं। बने रहिए, लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। देखिए तो हमने किस प्रकार से पढ़ा, तो उसको लेकर के देखिए, मैंने एक दो वर्ड्स में जो थे ना, तो उसमें एक ब्रीफ का था, ब्रीफ यानी जो संक्षिप्त है, स्मगलर की स्पेलिंग भी आपको पूछी गई थी, ये आपको पूछी गई थी। इसको लेकर के हमने जो भी पढ़ा संक्षिप्त और तस्कर, उसके बारे में मैंने आपको पूछा था और आप में से और एक जो डेज और क्रेज, इसमें एक प्रकार से आश्चर्य, आश्चर्यजनक या आश्चर्यचकित हो जाना, क्रेज एक प्रकार की सनक, सनकी बोलते हैं ना, ये वर्ड्स। और इसके बाद में हम टेंसेस ले रहे हैं तो उसमें अपने जो भी नए नए वर्ड्स उसमें क्या करेंगे, फॉर्म्स पूछेंगे। अभी इसमें इस प्रकार से, तो ये नजब का जो किस प्रकार से उसने अपनी विल डिटर्मिनेशन को पूरा किया उसको लेकर के नजब वापस लौटा है। शुरू में ही गया था, तो इस रन को लेकर के प्रश्न कई बार पूछा गया है बोर्ड में कि नजब कैसे जाता है। उस समय अकेला था और आते हुए फातिमा के साथ में आया है। बॉर्डर क्रॉस करते समय किस प्रकार से बाइनोकुलर से वहाँ पर जो सोल्जर्स थे वो निगरानी रख रहे थे, उसको लेकर के ये हमने पढ़ा। आते हैं हम अपने प्रश्नोत्तर की तरफ। Why did the run look like a paralysed monster? तो उस समय जब बताया गया था तो उसको लेकर के द रन लुक लाइक है तो लुक्ड लाइक हो गया। अब लुक्ड क्यों हुआ? क्योंकि यहां पर डिड आया है। डिड आया है तो जो वर्ब है शुरू में आने वाली तो उसकी सेकेंड फॉर्म हो जाएगी। जैसा हमें पहले हमने इसको पढ़ लिया है, लेकिन फिर भी आपको जनरली बता रहा हूं कि जब प्रश्न में डिड आया है उत्तर लिखते समय तो मेन वर्ब जो उसकी second form, the run looked like paralysed monster because the earth was drought stricken and there were so many scars and scabs. It was dry land with treeless, treeless and without water area. तो इस प्रकार का एक तो सूखा एरिया था। पैरालाइज मॉन्स्टर क्यों लग रहा था, तो उसका कारण था कि जो पृथ्वी थी वो ड्रॉट स्ट्रिकन थी, अकाल से पीड़ित थी, और वहां पर मेन जो स्कार्स एंड स्कैब्स, इस प्रकार की गड्ढे, इस प्रकार की दरारें उस वहां पर थी, और जिससे लग रहा था कि जैसे हमारे शरीर पर जैसे ब्लिस्टर हो जाते हैं, फफोले जो हो जाते हैं, उस प्रकार से तो जो रूखी त्वचा हो जाती है, सूख जाती है, ड्राई हो जाती है, उस ड्राइनेस के कारण वो जो एरिया है एक पावरलेस मॉन्स्टर दैत्य की तरह दिखाई दे रही थी। What important incident occurred when Fatima came into the village? जब फातिमा गांव में आई तो उस समय उस गांव में एक इम्पोर्टेंट इंसिडेंट हुई। तो कौन सी थी वो घटना, उसको लेकर के हम पढ़ें। तो देखिए, when Fatima came into the village, then it rained heavily and swept away the 3 years drought. तो यहां पर क्या हुआ, एक प्रकार से स्वेप्ट अवे, बहा कर ले जाना, कहने का मिटा देना यहां पर एक प्रकार से। तो हुआ क्या था, जब फातिमा आई थी उस समय क्या हुआ, it rain heavily, बहुत भारी बारिश हुई और 3 साल का जो ड्रॉट था, सूखा था, उस सूखे को स्वेप्ट अवे, मिटा दिया। तो ये एक इम्पोर्टेंट इंसिडेंट थी उस गांव की, और उस गांव में बहुत ही महत्वपूर्ण जो घटना घटित हुई, क्योंकि बारिश नहीं हो रही थी और फातिमा का आना हुआ और बारिश का होना हुआ, तो शुभ संकेत माना गया उस गांव के लिए और वो इसलिए उसको याद करते थे। और वैसे कई बार क्या होता है कि नववधु आती है और घर में अच्छा काम होता है तो उस संयोगवश जो भी है उसकी वाहवाही हो जाती है। तो उसी प्रकार से यहाँ पर फातिमा का आना हुआ और भारी बारिश का होना हुआ और 3 साल से जो सूखा था वो समाप्त हो गया। बस यही है वो महत्वपूर्ण घटना थी।
बढ़े आगे। Why did Fatima not like Mahfooz Ali? अब इसमें महफूज अली जो जिससे उसकी शादी होने वाली थी उस लड़के के बारे में है, तो वो उसको पसंद क्यों नहीं करती थी, तो उसका कारण हम बताना है। Fatima did not like Mahfooz Ali because he was a stammerer. वो स्टैमरर था, हकलाता था। अर्चिन्स, शरारती बच्चे, urchins teased and mimicked him. He was not perfect, perfect बोलते इसको, perfect match for her, for Fatima, for Fatima. देखिए, एक तो वो स्टेमरर था, अकलाता था, बच्चे उसको, शरारती बच्चे उसको छेड़ते थे, पत्थर भी फेंकते थे, उसकी मिमिकिंग करते थे, उसकी नकल करते थे, और वो फातिमा के लिए मैच नहीं था। कहने का अर्थ है फातिमा भी उसको वैसे लाइक नहीं करती थी। तो सबसे महत्वपूर्ण बात ये भी तो थी। और दूसरा, उसके अंदर फिजिकली, शारीरिक रूप से कुछ कमियां थी, हकलाना और बोलने में भी उसमें नॉट क्लियर वॉइस, तो आवाज़ भी उसकी स्पष्ट नहीं आती थी, बच्चे उसका मजाक उड़ाते थे, ये सब बातें थी। और वो हस्बैंड के रूप में यदि फातिमा को मिल जाता है तो फिर फातिमा को भी बुरा लगता कि इस प्रकार से पति का है वो हंसी मजाक उड़ाया जाता है, उसको देखते हुए तो उसको पसंद नहीं था। ये बात है इसमें। बढ़े आगे। Why was Fatima happy despite she was leaving her country as well as home? देखिए, हमने पढ़ा था फातिमा जब अपने देश को छोड़ रही थी, साथ ही साथ अपने गांव को भी, फिर भी वो खुश थी। इसके बावजूद, डेस्पाइट के बावजूद, के बावजूद, यानी अपना देश जो पाकिस्तान है उसको छोड़ रही थी, प्लस अपना गांव भी, फिर भी वो खुश थी, इसके बावजूद भी खुश थी। क्यों? तो इसमें देखिए, Fatima was happy despite she was leaving her country as well as home because Fatima and Najab loved each other. She was able to go with Najab without any obstacle. एक तो ये कि जो फातिमा है वो देश छोड़ रही है फिर भी खुश थी, तो उसमें सबसे महत्वपूर्ण कार्य ये है कि Fatima and Najab loved each other, क्योंकि फातिमा अपने जो प्रेमी नजब को वो प्यार करती थी और नजब उसको मिल गया है, तो भले ही देश छूट रहा है या गांव छूट रहा है उससे कोई मतलब नहीं है, उसको तो अपने प्रेमी से, तो क्योंकि जो सीमाएं होती है ना, तो वो उस फिजिकल पार्ट को, वहाँ का जो फिजिकल कहने का भौतिक भाग है उसको विभाजित करती है सीमाएं, लेकिन दिलों को तोड़ने से, एक प्रकार से दिलों को जो तोड़ने का कार्य वो नहीं कर सकती। दिल एक हो रहे हैं तो यहाँ पे दोनों ही, चाहे फातिमा और नजब है, आपस में वो एक दूसरे से प्रेम करते थे और यहाँ पर उसको नजब मिल गया है तो फिर वो सहर्ष अपनी खुशी से साथ में जा रही है। उसके मन में ये नहीं है कि गांव छोड़ रही है, देश छोड़ रही है, बिल्कुल नहीं। वो तो इससे और दूसरी कोई बाधा नहीं आई थी। उसके पिताजी जो है उसको तो पता ही नहीं चलने दिया, वो वहाँ से निकल गई और यहाँ उसको एक्सेप्ट भी कर लिया गया बहुत अच्छे तरीके से, उसका welcome हुआ। और गांव में बारिश हुई ये तो welcome और भी अच्छे तरीके से हो गया। ऑटोमेटिकली प्रकृति प्रदत्त, प्रकृति ने भी साथ दे दिया। आते हुए कोई किसी प्रकार की बाधा नहीं हुई थी, बॉर्डर क्रॉस करते भी कोई समस्या नहीं, तो सब चीज़ें पीछे रह गई। बढ़े आगे।
यहाँ पे देखिए ये जो क्वेश्चन है इसको हमने इस प्रकार से ले लिया है, write about the rituals at Panchmai Pir. बड़ा थोड़ा प्रश्न है लेकिन उसको थोड़े अच्छे तरीके से। तो यहाँ पे देखिए कि पंचमई पीर, ये प्रश्न बोर्ड में कई बार पूछा गया है और बढ़िया तरीके से और बड़ा प्रश्न पूछा गया है, तो इसलिए हमारे को थोड़ा ध्यान रखना है इस प्रश्न को लेकर के। तो देखिए the religious, तो यहाँ पे हमारे को कि कौन सा अनुष्ठान, रिचुअल यानी अनुष्ठान, ऐसा कौन सा अनुष्ठान पंचमई पीर को लेकर के होता था। पंचमई पीर की घटना जब वो खावदा से निकला था और वहाँ पहाड़ी एरिया जो काला डूंगर का एरिया था और वहाँ पर किस प्रकार से जो फुटप्रिंट्स थे उनको और फिर थाली बजाने का काम जयकाल लाते थे, वो जो प्रक्रिया कैसे उसको लेकर के बताना है, चीज़ें याद रखनी है अपने को। The religious place Panchmai Pir, ये एक धार्मिक स्थान था। पंचमई पीर एक रिलीजियस प्लेस था। वॉज सिचुएटेड, कहाँ स्थित था? ऑन हिल टॉप, सबसे शिखर पर, ऑफ काला डूंगर, काला डूंगर के सबसे ऊपरी हिस्से पर स्थित था। There were footprints of Panchmai Pir, और वहां पर पंचमई पीर के एक प्रकार से वहां पे पद चिन्ह थे उस पहाड़ी पर। When someone, जब कोई wanted to start a new work, जब भी कोई नया कार्य, नई योजना, नई यात्रा जो भी है, ऐसा कोई शुभ कार्य शुरू करना जब भी करते थे, वो करना होता था, तो उस समय क्या करते थे कि पंचमई पीर उस पहाड़ी पर जाते थे, उस पीर को जरूर याद किया जाता था। और साथ ही साथ set out on a journey, मान लीजिए कोई नई यात्रा, नया कार्य, तो ऐसी स्थिति में पंचमी पीर को याद किया जाता था। He would go there to pay homage, और वहां जाकर के वो अपनी, अपने श्रद्धा सुमन अर्पित करता था, जिस रूप में भी वहां पे उसको श्रद्धान, श्रद्धांजलि के रूप में, कहने का अर्थ प्रार्थना के रूप में वहां पे जाते थे लोग। When he went there, और जब नजब वहां पे गया, he would और लीव सम, तो कोई भी मतलब मान लीजिए नजब गया उसने भी ये किया, और, और भी जो भी थे लोग क्या करते थे कि जब भी वो जाते थे तो ऐसी स्थिति में क्या करते थे, सम फूड there, वहां पर भोजन वो छोड़ते थे, and started beating on his thali, और वो क्या करते थे वहां पर जाना, उसके बाद में जो भी प्रक्रिया है, जो भी नमस्कार वगैरह करके उसके बाद में जो भोजन छोड़ने की प्रक्रिया है, भोजन को छोड़ा जाता था, उसके बाद में थाली को बजाने की प्रक्रिया होती थी। थाली बजाने से क्या होता था, तो ऐसी स्थिति में क्या होता था कि इन अ फ्यू मोमेंट्स, जैसे ही थाली बजाते थे कुछ ही पलों में jackals would materialise and gobbled up the food, तो जैकाल वहां पे आते थे, प्रकट होते और उस भोजन को निगल लेते, खा लेते थे।
He had offered, जो भी भोजन वहाँ पे ये ऑफर करते थे, जो भी, जरूरी नहीं कि नजर, जो भी दूसरे लोग भी जाते थे, प्रक्रिया थी ये एक इस प्रकार की, ये एक जो भी अनुष्ठान का एक कार्य होता था उसमें रीति रिवाज जो परंपरा अनुसार चली आ रही थी उसके अनुसार ही, जैसे अलग अलग देवी देवताओं के होते हैं, किसको कौन सा प्रसाद इस रूप में चढ़ता है ना, प्रसाद चढ़ता है उसकी बात। तो एक बार ऐसे क्या हुआ कि कोई बैठे थे, किसी ने प्रश्न पूछा कि कौन सी देवी का कौन सा प्रसाद सबसे अधिक प्रसिद्ध है, तो कोई बोला तन्नोट माता का जो भी वहाँ पे नारियल और जो मिठाई प्रसाद है वो प्रसिद्ध है। एक बोला कि जो देशनोक की करणी माता है वहाँ का जो उनको प्रसाद चढ़ाया जाता है वो प्रसिद्ध है। तभी एक कोई और बैठा था उधर बिहारी साइड का, उसने बोला कि हमारे यहाँ पे हमारे यहाँ पे तो राबड़ी देवी का लालू प्रसाद बहुत प्रसिद्ध है, इस टाइप से। तो यहाँ प्रसाद की बात आ रही है इसलिए। तो जयकाल जो था वो क्या करता था, उस भोजन को खाता था। यानी लोग जाते ही जाकर के जो भी पैर है, फुटप्रिंट्स है, पद चिन्ह थे, उसको नमस्कार करते, नमस्कार करने के बाद में वहाँ पे भोजन रखते, भोजन के बाद में थाली बजाते, थाली बजाते ही वहाँ पे जयकाल आता, जयकाल आकर के उस भोजन को यदि खा लेता जो इनके द्वारा रखा जाता, तो क्या होता था कि if the jackals appeared, मान लीजिए थाली बजाने के बाद में वहाँ पे जब जकाल आता है, वो सियार वगैरह आते हैं, and ate the offered food, और उस भोजन को eat ate eaten second form, तो उस भोजन को जब वो खाते थे तो क्या होता था, it was considered, तो इसको क्या माना जाता था, कंसिडर्ड माना जाता था ऑस्पिशियस, इसको शुभ माना जाता था कि हाँ शिकार सॉरी जो सियार आया है भोजन कर लिया है, मतलब बहुत अच्छा हो गया। And he could do what he wanted to do, और जब ऐसा हो गया है तो सियार ने भोजन कर लिया, इसका मतलब आप अपने जिस भी प्लान को शुरू करना चाहते हैं, यात्रा को शुरू करना चाहते हैं, उसको शुरू कर दीजिए, ये स्वीकृति मिल गई एक प्रकार से। If they did not turn, और मान लीजिए मान लीजिए सियार नहीं आता है, जकाल वगैरह नहीं आते हैं, it would be a sign of bad omen, तब इसको अपशकुन माना जाता। ओमन होते शकुन, बैड ओमन अपशकुन, तो उसको खराब माना जाता था कि सियार नहीं आया है, लोमड़ी वगैरह नहीं आई है, इसका मतलब हमारे को अभी रुक जाना है, इस प्लान को अभी स्टॉप रखना है, पोस्टपोन करना होता था।
Then he would have to cancel his plan and return home. और उस प्लान को कैंसिल करना पड़ता था, घर जाना पड़ता था यदि जकाल नहीं आते थे। This ritual was widely respected by the local population. Population यानी जनसंख्या, लोकल यानी स्थानीय, रेस्पेक्ट सम्मान होना, वाइडली बड़े स्तर पर, रिचुअल अनुष्ठान। तो ये जो प्रक्रिया थी इसको बड़े लेवल पे वहाँ की आम जनता, जो भी फॉलोअर्स थे, अनुयायी थे, वो इसको फॉलो करते थे, इस प्रक्रिया का पालन करते थे। और इसको लेकर के पंचमी पीर की प्रक्रिया ये जो है अनुष्ठान वगैरह की, इसको लेकर के प्रश्न कई बार पूछा गया है और हमें बहुत बढ़िया तरीके से याद रखना है। देख लीजिए अच्छे तरीके से एक बार फिर आप वापस इधर ध्यान दें सभी कि किस प्रकार से यहाँ पर ये एक धार्मिक स्थान है पंचमी पीर, वहाँ जाते थे, भोजन रखते थे, भोजन रखने के बाद में वहाँ पर थाली बजाते, वहाँ पे जकाल आता, भोजन करता, समझ लेते थे ऑस्पिशियस है। सुबह नहीं आता तो प्लान को कैंसिल करना पड़ता था, उचित नहीं माना जाता था। ये है पंचमी पीर वाली जो भी अनुष्ठान की प्रक्रिया। बढ़े आगे नेक्स्ट में देखिए, how is Fatima's beauty describe in the story. सामान्य सी इसमें मैं उस तरीके से बता रहा हूँ, फातिमा की जो ब्यूटी सुंदरता है उसको लेकर के क्या क्या बातें कही गई है। तो इसमें देखिए, Fatima was a hoor means so much beautiful girl. When she opened her eyes, then the dark room lighted up. Her eyebrows and hairs were looked like the black clouds and her laughter was like ankle bells. उसकी सुंदरता को लेकर के एक तो ये था कि हूर थी, इसको लेकर के हमने पढ़ा था कि वह एक हूर थी, मतलब कहने का अर्थ क्या हुआ, so beautiful girl, so much beautiful girl, बहुत अधिक सुंदर लड़की थी वो। जब वो अपनी आंखें खोलती थी तो जो डार्क रूम होता था वो भी लिट अप हो जाता था, वो पर भी वो भी लाइटेड अप हो जाता था, तो इस प्रकार से प्रकाशित हो जाता था। Her eyebrow and hairs were looked like black clouds, और उसकी जो आंखें, उसके जो बाल है काले बादलों की तरह इस प्रकार से तुलना की गई है। एंड हर लाफर, उसकी जो हंसी थी वो किस एंकल बेल्स, जैसे एंकल बेल्स होते हैं, घुंघरू जो होते हैं कैसे खनक उठते हैं, उनसे इसकी तुलना की गई है। तो बहुत ही बढ़िया तरीके से उसकी सुंदरता का वर्णन किया गया है। और किस प्रकार से और भी इसमें आप अपनी तरफ से और भी जो ऐड कर सकते हैं, ज़्यादा बड़ा प्रश्न तो नहीं है लेकिन शॉर्ट में भी और भी आपको उससे रिलेटेड होना चाहिए, तो उसकी इस प्रकार से सुंदरता का वर्णन हम करें। How did the ritual of feeding jackals start? तो देखिए उसको लेकर के हमने प्रश्न तो आगे पढ़ लिया कि उसका उत्तर जो बताया आपको, लेकिन ये शुरू कैसे हुआ था? पंचमई पीर वाली जो प्रक्रिया थी उसमें ये जो अनुष्ठान का कार्य था ये शुरू कैसे हुआ था उसको थोड़ा बताना है। तो उसमें देखिए, the ritual of feeding of jackals started over 100 years before when Panchmai Peer came there with jackals and served the local people. He remained there till his death. After that, people started worship him. अब पंचमी पीर की प्रक्रिया कैसे शुरू हुई? लगभग सौ साल पहले, जैसा हम पाठ में पढ़ा है, सौ साल पहले क्या हुआ था कि वहां पर पंचमई पीर केम आए थे और साथ में जयकाल आए थे, ये उसमें कहा गया था, जयकाल के साथ में आए और वहां पर उन्होंने क्या किया था, जो भी लोकल पीपल थे उनकी सेवा की थी और उनकी हेल्प भी की थी। वो वहाँ पर रहे टिल डेथ, उनकी मृत्यु हुई तब तक। और तब लोगों ने क्या है कि उस प्रक्रिया को एक शुभ माना गया और उन्होंने उनकी पूजा वगैरह शुरू कर दी और उसके बाद में परंपरा एक कस्टम, एक ट्रेडिशन बन गई और लगातार चलती आ रही थी। तो इसको लेकर के इसमें बताया गया है। नेक्स्ट में what did Najab's friends think about him, Najab के मित्र क्या सोचते थे नजब के बारे में, तो उसको लेकर के हम बढ़ते हैं। Najab was a shy boy, boy lad जो भी, वो एक शर्मीला लड़का था। His friends thought about him that he was not a brave boy. He became shy merely mention of a girl. तो नजब को लेकर के ये था कि एक तो उसके जो मित्र क्या सोचते थे कि वो एक शर्मीला लड़का था, किसी प्रकार का बहादुरी भरा कार्य, क्योंकि ब्रेवेडो टास्क उससे जुड़ा हुआ नहीं था, कोई भी उसने बहादुरी वाला काम पहले किया नहीं था, इसलिए इस टाइप से उसको मानते थे। और he became shy merely mention of a girl, किसी लड़की का नाम मात्र लेने से ही वो शर्मा जाता था।
इस प्रकार से। और इतना वो एक्सपर्ट नहीं था, इतना मानते थे, लेकिन जब उसने ये कार्य किया तो उसे तो उसने अपने डिटर्मिनेशन को शो कर दिया। लेकिन मित्रों में इस प्रकार से था कि केवल लड़की के नाम मात्र से ही वो शर्मा जाता था, शर्मीला लड़का था, कोई बहादुरी से परिपूर्ण कार्य उसके जिंदगी से जुड़ा हुआ नहीं था। What did Najab's father think about his son? अब नजब के पिता क्या सोचते थे? दो प्रश्न हैं, एक तो मित्र क्या सोचते हैं और एक फादर, तो दोनों तो साथ में नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन दोनों में से कोई एक, तो दोनों इंपॉर्टेंट दोनों ही हैं। देखिए नजब्स, नजब के पिता क्या सोचते थे? Najab's father thought about his son that he will squander all the prestige and money which he and uh, his ancestors achieved or gained in about 100 years. तो नजब के पिताजी क्या सोचते थे? देखिए नजब के जो पिताजी थे, father thought about his son that he will squander all the prestige and money. जितना मान सम्मान, जितना पैसा उन्होंने कमाया, जो प्रतिष्ठा उन्होंने कमाई है, वो क्या कर देगा? स्क्वेंडर कर देगा, सब उड़ा देगा। इसलिए नहीं कि वो स्पेंड थ्रिफ्ट है, इसलिए नहीं, जबकि वो उसको ट्रेड करना नहीं आता है कि prestige and money which he and his ancestors achieved in और gain gain in about hundred year की सौ साल में उन्होंने जो कमाया है वो उसके पेरेंट्स ने, उसने, पूर्वजों ने जो कमाया है वो ये बच्चा गंवा देगा। और उसमें आगे ये भी जोड़ सकते हैं, इसलिए नहीं कि वो स्पेंड थ्रिफ्ट है, कि वो अपव्ययी, ये नहीं, वो उसको ट्रेडिंग करना नहीं आता क्योंकि वो सही शर्मीला स्वभाव का है। और वो जो भी प्राइस होगी उसके मटेरियल की, उसकी थिंग्स की जो भी चीज़ वो बेचेगा, सेल करेगा, तो वो सामने वाले से अपने शर्मीलेपन के कारण पूरे रुपए ले नहीं पाएगा, सस्ते में बेच देगा, तो सीधी सी बात है वो इसलिए लॉस होगा। वो बात कहना चाहते थे उसके पिताजी, तो उसको लेकर के यहाँ पर भी हमने इसको देखा। बढ़े आगे, how did, यहाँ हाउ है, how did Zaman manage the border crossing. ये छोटा प्रश्न है, हालांकि जो जमन था वो बॉर्डर क्रॉसिंग में कैसे मैनेज कर लेता था, क्योंकि जमन को तो वहाँ पे खास माना गया है, जमन ही वो तो व्यक्ति था जो बॉर्डर क्रॉस कराने काम करता था, तो कैसे? तो उसमें देखिए, Zaman managed the border crossing by giving bribe to the rangers across the border also and kept them kept them happy. He himself went across the border 100 times. He was familiar with them. अब ध्यान दो, मैन तो कैसे मैनेज करता था, तो Zaman manage the border crossing by giving bribe, रिश्वत दे करके, सीधी सी बात रिश्वत देता था, उसमें मेंशन भी हुआ है, खुद भी रिश्वत लेता था और जो रेंजर्स होते थे, सोल्जर्स जो होते थे, उन सोल्जर्स को, रेंजर्स को वो क्या करता था, अक्रॉस द बॉर्डर भी उनको केप्ट देम हैप्पी, उनको खुश रखता था। तो खुश कैसे? बस पैसे से। और इस प्रकार से he himself went across the border 100 times. कई बार वो सैकड़ों बार वो वहाँ पे गया था बॉर्डर के cross. He was familiar with them, और उनसे वो परिचित भी था। तो काम तो सीधी सी बात, परिचय से भी फर्क पड़ता है। और इस प्रकार से वो उनको अपनी तरफ से पैसे दे करके उनका मुंह एक प्रकार से बंद रखता था। तो ये इसमें हो गया। नेक्स्ट बढ़ते हैं।
How did Najab set out on his journey to cross the desert? तो नजब ने अपनी यात्रा बॉर्डर के उस पार किस प्रकार से शुरू की? तो इस प्रश्न का उत्तर हम पढ़ते हैं। थोड़ा सा मैं बीच में आपको ये बताऊं कि जब आप देख रहे हैं तो एक तो लाइक ज़रूर करें, आप लाइक करें, शेयर भी करें। और शेयर का आपको बता दिया कि किस प्रकार से ऊपर जो तीर का निशान है उसको आप क्लिक करेंगे तो फिर आप व्हाट्सएप पे पांच ग्रुप में कर सकते हैं एक साथ, और Facebook पे दस ग्रुप में। उस प्रकार से आप शेयर करें और अपने फ्रेंड्स रिलेटिव जो भी उनको कहें कि किस प्रकार से इसको आप सब्सक्राइब करें, और जो ऐप है apex classes edutech उसको भी डाउनलोड करें। और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन सभी क्लासों, science, arts, commerce, nine, tenth, सभी क्लासों से रिलेटेड आपको सब कुछ मिलने जा रहा है। और नोट्स जल्द ही आपको बस फिनिशिंग लाइन में है वो, और आपको ज़रूर मिलेंगे, उसके उसको रिलेटेड आपको बता ही दिया है। अभी आप तुरंत इसको लाइक और शेयर करें और मेरे को बताएं भी किस किस ने लाइक और शेयर किया है, कमेंट्स के माध्यम से आप बताइए बिल्कुल। तो इसमें देखिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसका answer, Najab set out on his journey to cross the desert with his camel. तो शुरुआत उसने किससे की थी? अपने ऊंट को लेकर के गया साथ में, और ऊंट का नाम था अला रखा। तो ऊंट के साथ रवाना हुआ। He had stayed the day at Kala Dungar. दिन में वो काला डूंगर पर रुका। वहां पर उसने पंचमी पीर की जो प्रक्रिया होती है, वो रिचुअल अनुष्ठान था, उसको पूरा किया। It was a black hill capped with basalt, और वो बेसाल्ट युक्त चट्टानों से युक्त इस प्रकार का पहाड़ था। और it was the highest in Kutch, Kutch में ये हाईएस्ट है, काला डूंगर सबसे हाईएस्ट है, इसमें वहाँ पे पीक चोटी थी। एट डस्क, गोधूली वेला के समय ही paid homage to the footprints of the Panchmai Pir on the hill top. सबसे ऊपरी पहाड़ी एरिया पर उसने पंचमई पीर की जो भी प्रक्रिया होती है उस प्रक्रिया को पूरा किया। फिर he left some food there and started beating on his thali. वहाँ पे कुछ भोजन छोड़ा और भोजन छोड़ने के बाद में उसने अपनी यात्रा शुरू की। अकॉर्डिंग टू कस्टम, जैसा रिवाज था उस प्रथा के अनुसार, रिवाज के अनुसार यहाँ पर जिस प्रकार से रोटी छोड़ी जाती है, जैकाल आते हैं तो वहाँ पे in a few minutes jackals materialize and gobbled up the food. वहाँ पे जैकाल आया, सियार आया, उसने उस भोजन को निगल लिया, खा लिया। तब क्या होता है, this was auspicious. तो नजब के लिए ये ऑस्पिशियस था, शुभ था। उसके पेरेंट्स पहले से कर, करते रहे हैं तो वो जाते थे तब। If they had not turn up, और मान लीजिए जैकाल नहीं आता, It would have considered, तो ये क्या माना जाता, इल ओमन माना जाता, इल इफेक्ट्स माना जाता ऑफ ओमन सीरियस कि अच्छे शकुन नहीं है। Enough to have cancelled the journey, और यात्रा को कैंसिल भी, स्थगित भी करना पड़ता था यदि जकाल नहीं आता है, शुभ शकुन नहीं मानते थे, मतलब कोई कोई बाधा अड़चन आएगी तो, और जकाल आ जाते थे तो मतलब आप रवाना हो जाइए। यहाँ उसके लिए प्लस पॉइंट हो गया था यहाँ पे, तो वो रवाना हुआ। Lamp was lighted in the Pir's honour, और पीर के सम्मान में वहाँ पे लैंप जलाया जाता था, वो कार्य भी नजब ने किया। Every night on the hill top, उस पहाड़ी के ऊपरी हिस्से पर, and the flame would be seen, और उस लो को देखा जा सकता था all the way from Khavda, Khavda से। Najab bowed before the flame and set out, और उस नजब ने उस लो के दीपक के सामने प्रणाम किया, नमस्कार किया और अपनी यात्रा पर वो प्रस्थान कर गया, रवाना हो गया था। तो कैसे शुरू की थी उस डेजर्ट की यात्रा, और उसके बाद में आगे किस टाइप से रेंजर्स आते हैं, वहाँ पर भी वो हवा का जो गुबार आता है, स्टॉर्म, सैंड स्टॉर्म जो, लेकिन फिर भी वो गोलियाँ भी चलती है, लेकिन वो बच करके निकल जाता है और बॉर्डर क्रॉस करके जाता है और वापस भी आ जाता है। ये उसकी प्रक्रिया थी, उसको लेकर के यहाँ पे कैसे उसने अपनी यात्रा कैसे रवाना की, कैसे रवाना हुआ है, उसको लेकर के लिखना था। हमने इसको लेकर के पूरा किया। इसको हम किस प्रकार से ये जो पार्ट है इससे रिलेटेड जो भी मेन प्रश्न बनते हैं और बोर्ड में जो आए हैं वो मैंने आपको बताए, और पूरे आशा और विश्वास के साथ कि प्रश्न आपको समझ में आए हैं, आपने भी उत्तर दिए हैं शॉर्ट में ही सही लेकिन बहुत अच्छे तरीके से, इसलिए। और इसके बाद में जो नेक्स्ट में हमारी जो भी क्लास है रिलेटेड टेंस, वो हम शुरू करने जा रहे हैं। मैंने शुरू में भी बताया, तो आप उस टेंस की क्लास चाहे वो सिक्स टू ट्वेल्व, छठी से बारहवीं कोई भी हो, कंपटीशन एग्ज़ाम रिलेटेड जो भी तैयारी कर रहे हैं सबके लिए, और बिल्कुल हम एक बेसिक स्तर से शुरू करेंगे उसको, और उसमें हर कोई उसको देख सकता है और उसको बहुत बढ़िया तरीके से समझाएंगे। और पूरे दावे से कहता हूँ कि आपको पूरा समझ में आया, टेंस आपने कभी नहीं समझे है तो बहुत बढ़िया तरीके से, अलग तरीके से आपको समझाएंगे। और छोटे बच्चों से लेकर के हर किसी के काम की वो क्लास होगी, इसलिए आप उसको लाइक शेयर, सभी को इन्फॉर्मेशन भी दें, इसमें अधिक से अधिक जुड़ने के लिए कहें। और इस प्रकार से हमारा ये चैप्टर जो था ये पूरा हुआ, और विश्वास है कि आपको समझ में आ गया है। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में नया टॉपिक लेकर के। Thank you.
Subscribe करें हमारा Apex Classes Edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex Classes Edutech, subscribe now.